मुझे लगता है अगर राहुल गांदी जी के ऊपर दुरेश द्रोव का मुकद्मा दर्ज करना है तो उससे पहले नरेंद्र मोदी जी के ऊपर करना चाहिए क्योंकि अगर देश का कोई अपमान करता है देश को कोई बेच रहा है गोई अगर पूरे विदेश में जिसने पूरा जो इंडिया का इमज है उसको डुबा के रख दिया है तो वो है नरेंदर मोधीजी उन्होंने साउथ कोरिया के अंदर कहा कि भारत के लोग ऐसा सोचते हैं कि मैंने पता नहीं कौन सा ऐसा पाप किया है जो मैं भारत देश में पैदा हुआ हमारे प्रधान मंतरी की एक वीडियो और वायरल है जिसमें वो चार्ट बनाते हुए नजर आ रहे हैं आपने शायद वो वीडियो भी देखा होगा कभी चाय वाला, कभी चाट वाला, कभी चौकिदार मतलब यह मुझे लगता है इससे ज़्यादा शर्मनाक बात क्या हिंदूस्तान के लिए हो सकती है कि हमारा जो प्रधान मंतरी है वो चाय वाला भी है, चाट वाला भी है और चौकिदार भी है, है ना तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी देश के लिए इससे बड़ा दुरभाग्य होगा खुद को परधान मंतरी नहीं बताकर खुद को परधान सेवक बताते हैं देश का चौकीदार बताते हैं तो इसमें दिक्कत कहा है देखिए वो सेवक बिल्कुल है लेकिन वो अडानी जी और अम्बानी जी के सेवक है देश के सेवक वो बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि अगर वो देश के सेवक होते तो उन्हें अपनी देश की संपत्ति की रक्षा क झाहिए करनी चाहिए ना कि अड़ानी और की चकाम करना चाहिए उज़ों के लेग्हाते हैं पहले जलिए इस इंडिया कंपनी की वजह से पूँरे इस्ध होले फीडिया कंपनी के 175 x तरनाक हैं लगातार जाच की मांग की जारी है जेपीसी की मांग की जारी है क्या लगता है कि आपको की कॉंग्रेस पार्टी या फिर अन्य विपक्षी पार्टीयों के द्वारा ये जो मांग की जारी है तो क्या इस पर जाच होगा आने वाले दिनों में या फिर सिर्फ और स सिर्फ हवावाजी बन करके यह रहा है मुझे जैसा लग रहा है कि जिस तरह की ताना शाही देश में चल रही है तो जनता को बहुत बड़े अंदोलन करने की जरूरत है तब जाकर कोई निशकर्स निकलेगा इतनी आसानी को निशकर्स नहीं निकलने वाला है अंदोलन संपत्ति संपत्रार कि है ड़ि तो और अगर आखल कर देखे तो से नजर आएगा करक टक पैसा नातनी संपत्ति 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 लेकिन माली कोई और बना जा रहा है इसमें पुरी देश की आँखे खोलने की जरूरत